Subscribe कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Tech Talks के एक फ्रेश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech news. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पर जो सबसे पहला अपडेट है वो आता है सैमसंग और गूगल के बीच में हुई पार्टनरशिप को लेके। अब देखिए, आपको जो मिलते हैं सैमसंग के गैलेक्सी एस एट और एस एट प्लस स्मार्टफोन्स, वहां पे जो डिफॉल्ट म्यूजिक ऐप होगी वो होगी गूगल प्ले म्यूजिक। अब वैसे तो सैमसंग को आदत है हर एक ऐप का अपना खुद का वर्जन क्रिएट करने के, लेकिन इस बार एटलीस्ट म्यूजिक के मामले में ऐसा नहीं होने वाला है। और जो यूजर्स हैं उनको भी कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलेंगे। तीन महीने का है free trial Google Play Music का। ऐसे में वो करीब एक लाख गानों को online जो है वो अपलोड कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल यूजर के केस में लिमिट होती है पचास हजार की। तो ये एक अच्छी बात है, एटलीस्ट यहाँ पे गूगल प्ले म्यूजिक को भी थोड़ी सी और पॉपुलैरिटी मिल जाएगी सैमसंग गैलेक्सी एस एट और एस एट प्लस के साथ में। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आप सभी जानते ही हैं कि आज है तारीख बाईस अप्रैल, यानी कि है आज अर्थ डे। अगर आप जाते हैं गूगल के होम पेज पे तो वहां पे आपको दिखेंगे कुछ टिप्स अर्थ डे को लेके। तो भाई हमारी धरती है, हमारी प्रकृति है, आपको मालूम है कि क्या करना चाहिए इसके फायदे के लिए, तो जाइए वो कीजिए, उसको बचाइए, नुकसान मत पहुंचाइए। भाई हमको अभी लंबा जीना है और आने वाली और बहुत सारी जनरेशंस के लिए भी यहाँ पे इसको बचा के रखना है। तो अर्थ डे को थोड़ा सा अच्छे से सेलिब्रेट कीजिए और न सिर्फ आज, अपने डेली लाइफस्टाइल को थोड़ा सा इंप्रूव कीजिए। ये बात मैं क्यों बोल रहा हूं, मैं भी कोशिश करूंगा कि मैं इंप्रूव करूं और धरती के लिए थोड़ा सा और हम अच्छा रिटर्न दे सकें। दोस्तों यहां पे जो अगला अपडेट है वो आता है एक सर्वे को लेके जो किया गया है यू एस में, और वहां पे जो टीनेजर्स हैं वो Facebook के कंपैरिजन में दोस्तों Instagram और स्नैपचैट को ज्यादा पसंद करते हैं। india की अगर मैं बात करूं तो स्नैपचैट का तो नाम भी मत लो, उसको <laughs> उसको तो भूल जाओ। हालांकि मुझे कभी समझ में भी नहीं आया, मैंने एक बार बस पहले उसको अकाउंट बना के छोड़ रखा है, तो स्नैपचैट तो ब्लैंक निकल गया है। Instagram मुझे लगता है कि हाँ Facebook थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है because वहां पर टेढ़ी मेढ़ी कुछ और चीजें नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फोटोज हैं। तो ऐसे में आपको टेढ़ी मेढ़ी जो पोस्ट मिलती है, कई बार जो फेक न्यूज वगैरह भी है तो भैया वो भी थोड़ी सी कम हो जाती है Instagram पे आने के बाद में। लेकिन हाँ, अगर आपने अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया Instagram पे तो कर लीजिए, आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Facebook का भी है, Twitter का भी है, तो जाइए भाई सभी पे फॉलो कर लो, वहां पे आपको और कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट्स मिलते रहते हैं जो कि मैं पोस्ट करता रहता हूं रेगुलर बेसिस पे। दोस्तों यहां पे जो अगला अपडेट है वो आता है चाइना की तरफ से, और चाइना में एक एयरपोर्ट जिसका नाम है हैंगझाऊ, उसको अभी कैशलेस बनाने की प्लानिंग चल रही है, यानी कि पूरे एयरपोर्ट पे बिना कैश के सभी काम आप कर सकते हैं। और इसके अलावा यहां पे कुछ और ए आई सिस्टम्स को काम में लिया जाएगा जिससे जो सिक्योरिटी है वो और ज्यादा अच्छी भी होगी और साथ के साथ जो पैसेंजर्स हैं उनको भी कोई परेशानी नहीं होगी। तो ऐसे में दोस्तों चाहे वो चेक इन कर रहे हैं, चाहे वो फ्लाइट बोर्ड वगैरह कर रहे हैं, ऐसे में वो एकदम कंफर्टेबली जो है अपना मूवमेंट दिखा रहे हैं, लेकिन फिर भी जो सिक्योरिटी है वो एकदम अच्छी होगी। तो अच्छी बात है, देखते हैं कि एयरपोर्ट पे किस तरह से इसको इंप्लीमेंट किया जाता है और उसके बाद में दुनिया भर के अलग अलग एयरपोर्ट्स पर सिस्टम को इंप्लीमेंट करें तो हम सभी के लिए फायदे की बात होगी। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट आता है वो है H T C के फोन के लिए, जो कि H T C U है, सोलह मई को आने वाला है। उसका नाम अभी लीक हो गया है, जो कि हो सकता है H T C U eleven. और यहाँ पे दोस्तों एक वीडियो में दिखाया गया है कि इस फोन में आपको साइड टच का कुछ फीचर मिलेगा, जहां पे आप फोन के एजेस पे टच कर सकते हैं, स्क्रोल वगैरह कर सकते हैं। तो काफी इंटरेस्टिंग चीज होगी, देखते हैं कि ये कब तक आता है। और अगर आपको याद हो तो मैंने एक वीडियो बनाया था पहले माइक्रोसॉफ्ट की एक रिसर्च के ऊपर, जहां पे जो फोन की ग्रिप है, आप उस ग्रिप से फोन को इंटरेक्ट कर सकते हैं फोन के साथ में। तो H T C क्या प्लान करते हैं देखते हैं भाई, थोड़ी प्राइस जो है ना वो लिमिट में रखना और सेंसिबल फोन बनाना, बाकी सब ठीक है। अगर अच्छा बनाओगे तो बिक भी जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो आता है एप्पल की तरफ से, और एप्पल का latest प्रोजेक्ट आपको मालूम है क्या है? एप्पल कार की बात नहीं कर रहा हूं, सेल्फ ड्राइविंग कार की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आईफोन एट की बात नहीं कर रहा हूं। दोस्तों यहां पे एप्पल शायद शायद सैटेलाइट्स के लिए भी प्लान कर सकता है। दोस्तों रिसेंटली एप्पल ने गूगल के सैटेलाइट डिवीजन के कुछ एग्जीक्यूटिव्स को हायर किया है, और ऐसे में एप्पल शायद अपनी खुद की सैटेलाइट बनाने का सोच रहा है या कुछ ना कुछ तो दिमाग में चल रहा है। देखते हैं कि एप्पल हमारे लिए क्या काम करता है आगे चल के, कि भाई आपका आईफोन है स्पेशली सैटेलाइट से लिंक्ड है, और मैं मजाक कर रहा हूँ, ऐसा होने नहीं वाला है, लेकिन हाँ डेफिनेटली एप्पल क्या पता सैटेलाइट्स के फील्ड में कुछ इंटरेस्टिंग काम कर जाए। दोस्तों यहाँ पर जो अगला अपडेट है वो आता है शाओमी की तरफ से, और शाओमी ने लॉन्च कर दिया है काफी दिनों के ब्रेक के बाद, वरना तो रोज कुछ ना कुछ लॉन्च करता ही रहता है, अपना एक नया प्रोडक्ट, और इस बार थोड़ा सा सेंसिबल है। ये है दोस्तों एक थ्री एक्सिस स्टेबलाइजर आपके स्मार्टफोन के लिए। ये एक नॉर्मल गिम्बल की तरह नहीं दिखता है, जो डिजाइन है वो थोड़ा अजीब सा है, लेकिन यहाँ पे कहते हैं कि जो स्टेबलाइजेशन है वो थोड़ा सा अच्छा है और जो एक्सेलरेशन है वो भी काफी अच्छा है, और रियल टाइम में ये ट्रैक करता है आपके फोन के मूवमेंट्स को, बेसिकली आपके हाथ के मूवमेंट्स को, और उसके अकॉर्डिंग स्टेबलाइज करता है आपकी वीडियो फुटेज को। तो इंटरेस्टिंग डिवाइस है, india में मिलेगा नहीं तो सोचने की जरूरत नहीं है, आएगा चाइना में, वहीं का वहीं बिक जाएगा। india में कभी किस्मत रही तो क्या पता, वरना तो आप जानते ही हैं कि क्या आने वाला है और क्या नहीं आने वाला है। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो है बाहुबली टू को लेके। आप सभी वेट कर रहे होंगे इस मूवी का, और यहाँ पे दोस्तों एयरटेल ने कोलैबोरेट किया है बाहुबली टू के साथ में और लॉन्च कर दिया है अपनी एक नई सिम को, जो है एयरटेल बाहुबली सिम। अब यहाँ पे आपको कुछ स्पेशल बेनिफिट्स मिलेंगे इस फोर जी सिम कार्ड में, क्या पता स्पीड और ज्यादा तेज हो जाए, क्या पता जो कुछ और कमाल हो जाए इस सिम में, लेकिन हालांकि डिटेल्स क्या है वो नहीं मालूम है। सिर्फ इतना मालूम है कि एयरटेल ने बाहुबली के साथ मिलकर कुछ प्रमोशनल प्लान के तौर पे ये सिम जो है वो लॉन्च करी है। अब आगे डिटेल्स जब आएंगी तब मैं आपको इसके बारे में और बता दूंगा। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो भी एयरटेल के लिए काफी गुड न्यूज होगी। मार्च के महीने में दोस्तों सभी टेलीकॉम ऑपरेटर्स को अगर आप जोड़ लें तो करीब फाइव पॉइंट सिक्स एट मिलियन नए कस्टमर्स ऐड हुए, जिसमें नंबर वन पे रहा एयरटेल, जिसने ऐड किए तीन मिलियन कस्टमर्स। तो कहीं ये ऐसा तो नहीं कि जो जियो के लोग हैं वो एयरटेल में वापस जा रहे हैं या जो भी है। करंट दोस्तों मैं आपको बताऊं अगर सिनेरियो, तो पूरे देश में आठ सौ पचानवे मिलियन अप्रॉक्सीमेटली टोटल कस्टमर्स हैं, जहां पे एयरटेल के पास में है करीब दो सौ तिहत्तर मिलियन, वोडाफोन के पास में है दो सौ नौ मिलियन, आइडिया के पास में है एक सौ पचानवे मिलियन, जियो के पास में है करीब करीब सौ मिलियन। तो देखते हैं कि आगे चल के कौन आगे निकलता है, कौन पीछे निकलता है, लेकिन फिलहाल के लिए तो एयरटेल करीब करीब तैंतीस परसेंट जो शेयर है वो होल्ड करके बैठा है। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो है आपके लिए गुड न्यूज अगर आप यूज करते हैं आईफोन तो। यहाँ पे अभी एक नया अपडेट आया है व्हाट्सएप का, जिसके बाद में होगा ये कि आप Siri की मदद से व्हाट्सएप को काफी अच्छे से यूज कर पाएंगे। Siri आपके जो मैसेजेस है वो पढ़ के सुना देगी, आप उसके थ्रू रिप्लाई भी कर पाएंगे। तो ये एक नया इंटीग्रेशन हुआ है Siri के साथ में व्हाट्सएप का, जो कि आईओएस डिवाइसेस के लिए शायद एक गुड न्यूज हो सकती है जो यूज करते हैं किडनी बेचने के बाद में दर्द के साथ अपना आईफोन। दोस्तों यहां पर जो अगला अपडेट है वो एक बहुत ही कमाल की न्यूज है, मतलब ऐसा इंटरनेट पूरी दुनिया में किसी के पास में भी नहीं है। बीएसएनएल दोस्तों अपना नया प्लान लेके आया है। कल मैं आपको बता रहा था कि कैसे थ्री थ्री नाइन के अंदर आपको मिलता है रोज का तीन जीबी, साथ में आपको कॉल्स वगैरह मिलती हैं अनलिमिटेड बीएसएनएल नेटवर्क्स पे। लेकिन अभी अगर आपको कॉलिंग से मतलब ही नहीं है, अगर आपको सिर्फ और सिर्फ डेटा ही यूज करना है तो थ्री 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 यानी कि तीन सौ तैंतीस रुपए में नब्बे दिनों तक रोज का तीन जीबी, यार ये मतलब दो सौ सत्तर जीबी दोस्तों डेटा आपको मिल रहा है सिर्फ तीन सौ तैंतीस रुपए में। अगर आप कॉस्ट निकालते हो तो आती है करीब one point two three rupees पर जीबी। आपको याद हो जब दोस्तों रिलायंस जियो का अनाउंसमेंट हुआ था उस टाइम पे मिस्टर मुकेश अंबानी ने कहा था कि हमारा जो डेटा है वो सबसे सस्ता है, पचास रुपए जीबी या फिर ट्वेंटी रुपीज जीबी उन्होंने कुछ कहा था। मतलब अभी तो ये एक रुपए का एक जीबी, यार इससे सस्ता आप क्या लोगे। और यहाँ पे हालांकि थ्री जी है, फोर जी वगैरह नहीं है, लेकिन फिर भी चारों तरफ से हमारे लिए जो ऑफर्स निकल के आ रहे हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और ऐसे में हमें खुश होना चाहिए कि भाई हम जो है इधर से भी ले रहे हैं उधर से भी ले रहे हैं और जो अच्छा देगा हम तो उसी की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो है ब्लैकबेरी के डिवाइस ब्लैकबेरी Keyone के बारे में। आपको शायद इसके बारे में याद भी ना हो, पहली बार एम डब्ल्यू सी में दिखाया गया था, बाद में इसको लॉन्च वॉन्च किया गया है, लेकिन अभी तक मार्केट में आया नहीं है। तो जो टी सी एल के प्रेसिडेंट है वो ये कहते हैं कि जो फोन है वो जल्दी ही आने वाला है। अब देखो यू एस मार्केट में आता है या फिर कौन से मार्केट में पहले आता है, हालांकि यू एस में पहले ही आएगा, दुबई में भी आ सकता है because Dubai के अंदर ब्लैकबेरी का मार्केट अभी भी है, लोग ब्लैकबेरी फोन्स को यूज करते हैं, पसंद भी करते हैं। india का नहीं मालूम कि जो Keyone है वो कब आएगा, कहां पे आएगा, लेकिन ये जो फोन है ये ब्लैकबेरी का हालांकि नाम है, बनाया टी सी एल ने, मार्केटिंग भी टी सी एल करता है, जो ब्लैकबेरी ब्रांड नेम है उसको टी सी एल ही यूज करता है। तो देखते हैं कि क्या पता या तो निकल जाएगा आर या फिर पार, और बस अगली बार फिर शायद ब्लैकबेरी कोई फोन आपको देखने को ना ही मिले। दोस्तों यहां पे जो अगला अपडेट है वो आता है सैमसंग गैलेक्सी एस एट की कॉस्ट को लेकर। क्या आप जानते हैं कि फोन की कॉस्ट क्या है? अगर आप एक एक पार्ट की कॉस्ट निकाल लें तो यहां पे दोस्तों टोटल कॉस्ट निकल के आती है गैलेक्सी एस एट की, वो है three hundred seven point five dollars.
करीब करीब मैं बोलूंगा तो बीस हजार रुपए के आसपास। लेकिन जो फोन है वो बिकता है उनसठ का, तो आप सोचोगे ऐसा क्यों है? तो यहाँ पे दोस्तों ये सिर्फ उन पार्ट्स की कॉस्ट है, उसके अलावा और बहुत सारी कॉस्ट इन्वॉल्व होती हैं, तो इसीलिए फोन की जो प्राइस है वो बढ़ जाती है। अगर आपसे बात करूं गैलेक्सी एस सेवन के कंपैरिजन में तो यहाँ पे तैंतालीस डॉलर्स जो है करीब ये कॉस्ट बढ़ी है गैलेक्सी एस एट में, because जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छा है, जो स्टोरेज है वो भी इंप्रूव्ड है, जो रैम है वो भी इंप्रूव्ड है, प्रोसेसर भी इंप्रूव्ड है, तो ऐसे में जो कॉस्ट है वो बढ़ गई है। अब कोई बात नहीं, एस एट की बात नहीं करते दोस्तों। यहाँ पे जो अगला अपडेट है वो बहुत कमाल का है। मैं आपसे हमेशा बात करता हूं कि जो ISRO है वो कैसे नए नए प्लान्स के ऊपर काम कर रही है, कैसे नए नए प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रही है। तो दोस्तों यहाँ पे हम पहुंच गए थे पहले ही अटेम्प्ट पे मंगल पे, और अब दोस्तों हमारी जो नज़र है वो है वीनस यानी कि शुक्र पे। दोस्तों ISRO का जो Venus Mission है वो एक तरीके से ऑफिशियल हो चुका है। ISRO ने इन्वाइट कर ली है प्रपोजल सभी साइंटिस्ट से कि वो बताएं कि क्या क्या हम एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं वीनस के साथ में। यहाँ पे हमारा एक ऑर्बिटर मिशन होने वाला है। हालांकि मिशन को होने में भी टाइम है, दो हज़ार बीस से पहले नहीं हो पाएगा, लेकिन फिलहाल के लिए प्लानिंग पूरी शुरू हो चुकी है और ये होने वाला है शुक्रयान, जहां पे ISRO की मदद से हम दोस्तों india का नाम रोशन करेंगे और जाएंगे वीनस तक, वहां पे देखेंगे कि क्या है क्या नहीं है। बाय the way आपको बता दूं कि जो वीनस है वो हॉटेस्ट प्लेनेट है और काफी हद तक धरती से सिमिलर है साइज में। अब देखते हैं कि मिशन कब शुरू होता है और उसके बारे में और डिटेल्स क्या आती है वो मैं आपसे जरूर शेयर करूंगा। दोस्तों बस यही थे आज के सारे अपडेट्स। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।